जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम लोग आए हैं Mukteswara Mandir और आपको पूरा व्यू दिखाएंगे Mukteswara Mandir का, जो कि Bhubaneswar में है। बहुत ही फेमस मंदिर है यहाँ का। तो पूरा देखेगा, एंड तक देखेगा वीडियो, तभी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि कैसे आना है इस मंदिर में। और पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और शेयर करिए सब में, अपने परिवार वालों में, ताकि वो लोग भी आए तो जानकारी प्राप्त कर पाएँ कैसे आना है। और दोस्तों में भी शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि और कौन-कौन सी जगह आपको देखनी है, सब कमेंट करके बताइए। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा उसको दबा दीजिए। तो चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं क्या-क्या चीज़ें दिखती हैं हम लोग को यहाँ पे और कैसा बना है ये मंदिर, पूरी जानकारी देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब हम लोग अंदर की ओर आ गए हैं, प्रवेश कर दिए हैं अंदर की ओर। यही कुछ मेन एंट्रेंस है। सामने से देखा जाए तो बहुत ही शानदार लग रहा है, भव्य मंदिर लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देख के तो मंदिर को। यहाँ कुछ लिखा है, जानकारी लिखी है, आप इसको पढ़ के भी आगे बढ़ सकते हैं, तो पॉज करके वीडियो पढ़ लीजिए। तो चलिए अब आपको इसकी टाइमिंग बता दूं कि कब कब ये खुलता है मंदिर। तो इसकी टाइमिंग है सुबह के सात बजे से लेके रात के सात बजे तक ये खुला रहता है मंदिर। देखा जाए तो मंदिर का Architecture बहुत ही शानदार बना है और ये बहुत ही अंदर की ओर फैला हुआ है। और ये देख सकते हैं भगवान जी की मूर्ति। और ये मेरा दोस्त अनिल भी दर्शन कर रहा है यहाँ पे, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये कुछ छोटे-मोटे मंदिर हैं यहाँ पे ही, और आपको मेन वाला मंदिर भी मैं दिखाऊंगा, तो बने रहिए। और कुछ जानकारियाँ भी आपसे साझा करूंगा इसी के बारे में, इस मंदिर के बारे में। Mukteswara Mandir एक दसवीं शताब्दी का हिंदू मंदिर है जो कि Bhubaneswar Odisha में स्थित है।
और जो कि भारत में स्थित भगवान शिव के मंदिर से समर्पित है। ये मंदिर लगभग नौ सौ पचास से नौ सौ पचहत्तर सी ई का है, जो कि उड़ीसा में हिंदू मंदिरों के विकास के अध्ययन में महत्व का स्मारक है। मुक्तेश्वर शैलीगत विकास पहले सभी विकासों की परिणति का प्रतीक है और प्रयोग की अवधि शुरू करता है तो पूरी शताब्दी तक जारी रहता है, जैसे कि Bhubaneswar में स्थित राजरानी मंदिर और लिंगराज मंदिर। अब जैसा कि आप देख सकते हैं हम लोग मेन एंट्रेंस पे आ गए हैं और ये कुछ व्यू है मेन एंट्रेंस का। और ये भगवान शिव जी की मूर्ति बनी है और यहाँ पूजा की जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ हम लोग दर्शन कर रहे हैं। ये कुछ व्यू है जैसा कि आप देख सकते हैं मुक्तेश्वर मंदिर का अंदर का एंट्रेंस कुछ ऐसा है। और इसे शहर का मशहूर पर्यटक स्थल भी माना जाता है। इसमें कलिंगा Architecture का उपयोग किया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
बहुत ही शानदार Architecture है, जैसा कि आप देख सकते हैं। बहुत ही बारीक में है और
बहुत ही ऊंचा भी बना है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
और बीच-बीच में मंदिर भी दिए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये कुछ व्यू है अंदर साइड का, ये देख सकते हैं। बहुत ही शानदार लग रहा है देखने में। तो इधर से भी आप फेरी लगा के बाहर आ सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। इधर से व्यू देखिए पूरे Mukteswara Mandir का, बहुत ही शानदार है। ये बहुत ही गजब का लग रहा है यहाँ से।
ये जैसा कि आप देख सकते हैं इधर एक कुआं बना है। इधर आप लोग सिक्का या चिल्लर डाल के मन्नत मांग सकते हैं, भगवान जी से विशेष मांग सकते हैं। भगवान आपकी मनोकामना ज़रूर पूरे करेंगे। और ये कुछ व्यू देख सकते हैं मंदिर का, बहुत ही शानदार बना है। और ये इधर इधर आप देख सकते हैं गार्डन बना है छोटा सा, और इधर विभिन्न तरीके के मंदिर बने हैं छोटे से, जैसा कि आप देख सकते हैं। और बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ऊपर गुंबद देख सकते हैं, बहुत ही बारीक डिजाइन की गई है इसकी भी।
तो जैसा कि अब आप देख सकते हैं, अब हम लोग हनुमान मंदिर आ गए हैं, इसी के बगल में बना है। और ये भेड़ वेड़ आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार है। इधर से एंट्री लेंगे हम लोग, उधर से हम लोग आए हैं जैसा कि आप देख सकते हैं पीछे से। और अब हम लोग एंट्री करेंगे और यहाँ प्रसाद वगैरह आप ले सकते हैं चढ़ाने के लिए। और ये कुछ एंट्री ऐसा है और यहाँ दिए हुए जला सकते हैं आप लोग, पूजा कर सकते हैं। तो ये कुछ व्यू है, यहाँ साइड मंडप वगैरह है। यहाँ पर शिव जी की शिवलिंग है जैसा कि आप देख सकते हैं। और इधर भी एक मंदिर है और ये कुछ व्यू है ऐसा है। और इधर भी जैसा कि आप देख सकते हैं मंदिर बना है और ये कुंड है। और इधर भी आप लोग दिया हुआ चाह सकते हैं। और ये एक और मंदिर का व्यू है, कुछ ऐसा है मंदिर, ये माता का मंदिर है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर करिए वीडियो।